और इस वक्त बड़ी खबर प्रयागराज से भी है, जहां पर स्वास्थ्य विभाग ने बहुत बड़ी लापरवाही की है। भाजपा सांसद के पति की कोविड रिपोर्ट में गड़बड़ी की बात सामने आई। सांसद के पति के नेगेटिव रिपोर्ट को पॉजिटिव बता दिया गया। स्वास्थ्य विभाग ने गलती मान ली है, सीएमओ ने भूल बताया है, लेकिन सवाल यह है कि ये जब मसला आम लोगों के बारे में आता है तब क्या स्वास्थ्य विभाग गलती मानता है? एक मामला ऐसा सामने आया था जिसमें स्वास्थ्य विभाग को फजीहत झेलनी पड़ी थी, लेकिन एक और मामला सामने आया है। बड़ी खबर प्रयागराज से, स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। भाजपा सांसद के पति की कोविड रिपोर्ट में गड़बड़ी, सांसद के पति की नेगेटिव रिपोर्ट जो है उसे पॉजिटिव बता दिया गया। स्वास्थ्य विभाग ने गलती मान ली है। मोहम्मद मोइन हमारे साथ जुड़ गए हैं। मोइन, ये मामला सांसद से जुड़ा था तो स्वास्थ्य विभाग ने गलती मान ली, लेकिन ऐसे तमाम मसले और एक मामला बहुत ज्यादा वहां पर उछला भी था जब एक आम व्यक्ति के साथ ये चीज हुई थी तब गोलमोल हो गया स्वास्थ्य विभाग। क्या पूरी तरीके से व्यवस्थाएं चरमरा गई हैं प्रयागराज में?
बिल्कुल सही तौर पर कहा जा सकता है कि ये स्वास्थ्य विभाग की बहुत बड़ी लापरवाही है। किसी की नेगेटिव रिपोर्ट को पॉजिटिव बता देना, कई बार ऐसा भी हुआ है, 2 से 3 मामले ऐसे हो चुके हैं कि अलग अलग लैब की रिपोर्ट में अलग अलग रिपोर्ट आई हुई है जो है। तो ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही है। और वैसे रीता जोशी के परिवार को भी कि उनके पति की जो पूरन चंद जोशी हैं उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, उसकी खबर उनको ABP Ganga से ही मिली। ABP Ganga पर जब ये खबर चली तो देश भर से उनके पास फोन आने लगे और पूरा परिवार इस कदर सहम गया, इस कदर परेशान हो गया कि उन्होंने दिल्ली ले जाने तक की व्यवस्था कर डाली, एम्बुलेंस की बुकिंग तक कर डाली गई। लेकिन जब छानबीन की गई तब पता चला कि नहीं, एंटीजन रिपोर्ट जो आई है वो नेगेटिव है और ये स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही।
जी बिल्कुल। और मोइन, इससे यह भी समझा जा सकता है कि अगर किसी की रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई है तो उसे फौरन बता दिया जाए, उसे आइसोलेट कर दिया जाए, जरूरत हो तो उसे अस्पताल पहुंचाया जाए। लेकिन अगर ABP Ganga बता रहा है कि आपकी रिपोर्ट पॉजिटिव है, तब इससे यह भी समझ में आता है कि कितना ढोलमुल और ढीला रवैया है। लेकिन हमारे साथ खुद सांसद rita bahuguna joshi जुड़ गई हैं। मैम, आपका स्वागत है ABP Ganga पर। ये जो पूरी तस्वीर सामने आई, पहले पॉजिटिव बताया गया, बाद में बताया गया कि नेगेटिव है, और शुक्र है भगवान का कि वो नेगेटिव है, लेकिन ये लापरवाही आप मानती हैं कि इसको सुधारने की जरूरत है प्रयागराज में?
नमस्कार। देखिए, बहुत स्ट्रेस में है विभाग और बहुत सारे नए बच्चों को डेली वेजेस पे रखा गया है, तो डेटा एंट्री में कहीं कुछ गड़बड़ हुई थी, लेकिन 10 मिनट के अंदर ही उन्होंने सुधार दिया उसको।
जी
खुद फोन आया आगे से कि भाई हमसे गलती हो गई और ये उनका नाम नहीं था।
जी
हमको इस पर टिप्पणी करनी ही पड़ी। हमको पहले खबर आई तो हम थोड़ा चिंतित हुए क्योंकि हम लोगों ने ऐसी टेस्ट करवाया था रैंडम, तो अब उसको फिर उन्होंने त्रुटि सुधार दी, लेकिन वो जो सूची निकल गई उससे ये थोड़ा सा चला गया।
जी बिल्कुल
तो मैंने उनको ये जरूर हिदायत दी है कि भाई थोड़ा सा सतर्क रहें, क्योंकि अगर डेटा एंट्री में गलती होगी तो फिर पता चला कहीं का कहीं पहुंच जाएगा, आदमी जो स्वस्थ है वो पहुंच जाएगा।
जी, बिल्कुल बिल्कुल मैम। और इसमें चिंता वाली बात यह है कि अगर किसी पॉजिटिव व्यक्ति को नेगेटिव बता दिया गया तब अंदाजा लगाइए कि कितना ये बड़ा संकट पैदा हो सकता है किसी एक क्षेत्र के लिए।
नहीं, नेगेटिव को आपने पॉजिटिव कर दिया, मेरे हस्बैंड हार्ट पेशेंट है, मैं इनको हॉस्पिटलाइज कर देती तो वो भी, वो कोविड नहीं होता तो भी हो जाता।
बिल्कुल जी,
तो ये थोड़ा सतर्क रहने की बात है, लेकिन प्रेशर बहुत है विभाग पर। मैं सिंपथाइज करती हूँ उनके साथ, हमारे कोरोना वॉरियर्स बहुत लड़ाई लड़ रहे हैं, तो इसलिए क्योंकि उन्होंने खुद ही त्रुटि सुधार ली, इसलिए मुझे कोई शिकायत नहीं है उनसे।
ठीक है, शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए। तो प्रयागराज से भाजपा सांसद rita bahuguna joshi जुड़ी थी, उनके पति की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी लेकिन उसे पॉजिटिव बता दिया गया। लेकिन मोइन भी हमारे साथ बने हुए लगातार। मोइन, सवाल उन्हीं चीजों को लेकर है जो छोटी छोटी हैं। अगर नेगेटिव को पॉजिटिव आपने बता दिया, वो हार्ट पेशेंट है, उनको सदमा लग सकता है, धक्का लग सकता है। अगर आपने पॉजिटिव व्यक्ति को नेगेटिव बता दिए तो वो कहां कहां घूमकर कोरोना फैला सकता है, ये भी अंदाजा लगाना मुश्किल है। जो व्यवस्थाएं हैं क्या पूरे, और जैसा कि भाजपा सांसद ने कहा कि बच्चों को रख लिया गया है डेटा एंट्री के लिए, ये तो और भयंकर स्थिति है।
जी बिल्कुल, ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि बहुत गंभीर वक्त है ये और बहुत एक एक पल कई बार जो है बहुत बेशकीमती हो जाता है। तो निश्चित तौर पर स्वास्थ्य महकमा काम कर रहा है, अपनी क्षमता से ज्यादा काम कर रहा है। कई लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर हायर किया गया है, लेकिन उनकी ट्रेनिंग दिए जाने की जरूरत है, उनकी काउंसलिंग किए जाने की जरूरत है, ताकि इस तरह की गड़बड़ी होने ना पाए, क्योंकि अगर एक छोटी सी चूक किसी की जिंदगी के लिए भी भारी पड़ सकती है। ये तो भाजपा सांसद का मामला था, मामला इसकी तहकीकात हुई और तमाम ऐसे लोग हैं कि जो स्वास्थ्य विभाग से सीधे तौर पे संपर्क ही नहीं कर पाते हैं, कोई फोन रिसीव करने नहीं कर पाते।
जी बिल्कुल, संपर्क नहीं कर पाते, संपर्क करें तो सही से जवाब नहीं मिलता। ये चीजें सार्वजनिक पटल पर हैं। हालांकि उन कोरोना वॉरियर्स का भी हम सम्मान करते हैं जो दिन रात मेहनत के साथ काम कर रहे हैं। शुक्रिया मोइन जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए।